Hello dear friends, welcome to our channel exam zone academy. आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दिल्ली सल्तनत। क्या दिल्ली सल्तनत के बारे में हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। दिल्ली सल्तनत, ठीक है, दिल्ली सल्तनत के बारे में आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। और अभी तक हमारी Ancient history कंप्लीट हो गई, अब दिल्ली सल्तनत मध्यकालीन भारत को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, मध्यकालीन भारत का इतिहास स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, गजनी वंश का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण करके सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना था? सुबुक्तगीन था, महमूद गजनवी था, मोहम्मद गौरी था, महमूद गजनवी था, मोहम्मद गौरी था, अल्पतगीन था। तो कौन था? महमूद गजनवी था। किसने था? महमूद गजनवी था। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। ये जब इसे मिला था तो आप जानते हैं कि वहाँ के वहाँ के जो एक अलकादिर बिल्लाह जो थे, सर्वप्रथम जो महमूद गजनवी के जो सुल्तान इसे माने थे, अमीर महमूद अलकादिर बिल्लाह जो थे, इसे अमीन उल मिल्लाह और अमीन उद दौला की उपाधि दी थी और उसे उसे सर्वप्रथम सुल्तान सर्वप्रथम सुल्तान की उपाधि दी थी। और जिसके कारण 1009 ईस्वी से लेकर के एक हज़ार नौ नौ ईस्वी से एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी तक, लगभग भारत में एक हज़ार ईस्वी से लेकर के एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी तक सत्रह बार आक्रमण करता है। कितनी बार? सत्रह बार, सत्रह बार आक्रमण करता है। ये हेनरी इलियट नाम के विद्वान जो थे, इतिहासकार, उन्होंने कहा है हेनरी इलियट के अनुसार। ठीक है, ये कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है। जबकि सुबुक्तगीन की बात करोगे तो सुबुक्तगीन जो होता है, सुबुक्तगीन की बात करोगे तो इसने भारत पर आक्रमण किया था। ये अल्पतगीन का पुत्र था। किसका? अल्पतगीन का जो पुत्र था वो सुबुक्तगीन था। कौन था? सुबुक्तगीन था, सुबुक्तगीन था। ठीक है, अल्पतगीन का पुत्र जो था ये आपका कौन था? सुबुक्तगीन था। ठीक है, सुबुक्तगीन जो होता है, सुबुक्तगीन जो होता है, सुबुक्तगीन का ही पुत्र जो होता है महमूद गजनवी होता है। कौन होता? महमूद गजनवी होता है। जबकि मोहम्मद गौरी की बात करोगे तो मोहम्मद गौरी भारत में कब आया था? पहला आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर में किया था। कब किया था? ग्यारह सौ पचहत्तर में पहला आक्रमण किया था, वो भी मुल्तान पर। कहाँ पर? मुल्तान पर। जबकि महमूद गजनवी के प्रथम आक्रमण के बारे में पूछोगे तो हिंदू शाही शासक, इसने हिंदू शाही शासक जयपाल पर किया था। जयपाल पर इसने पहला आक्रमण किया था हिंदू शाही एक हजार ईस्वी में। कब? एक हजार एक ईस्वी में।
अगला प्रश्न है, महमूद गजनवी के सभी आक्रमण 1000 ईस्वी से लेकर के 1026, जिसका 1026 और 25 का लास्ट आक्रमण माना जाता है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन था? मुल्तान भटिंडा पर आक्रमण 1004 ईस्वी का, नारायणपुर पर 1002 का, 1025 और 26 सोमनाथ मंदिर का, कालिंजर आक्रमण की 1019 से 23 में। तो इसमें महत्वपूर्ण जो होता है वो सोमनाथ का आक्रमण होता है। कौन सा सोमनाथ का आक्रमण सबसे महत्वपूर्ण होता है? Option number C right answer हो जाएगा। Option number C right answer हो जाएगा। यहां पर कहते हैं सोमनाथ पर जब आक्रमण करता महमूद गजनवी, तो यहाँ के जो ब्राह्मण होते हैं वो सोमनाथ मंदिर पे बैठे होते हैं, अंदर भजन कर रहे होते हैं और वो कोई युद्ध नहीं करते। वो कहते हैं कि मुझे ईश्वर भगवान ही बचाएगा। लेकिन वो क्या करता है कि वो पचास हजार ब्राह्मणों का यहाँ पर सर जो होता है धड़ से अलग कर देता है और यहाँ के शिवलिंग को उठा करके वो कहाँ ले जाता है? गजनी ले जाता है। और गजनी में वहाँ पर उस शिवलिंग के पर लोग नारियल फोड़ करके, या वो जो पैतरियाँ होती हैं, पैतरियाँ मतलब जिस पे जीना पढ़ चढ़ के नमाज पढ़ने के लिए लोग मस्जिद पर चढ़ते, तो उसको नीचे रखता है। ठीक है, उसको क्या रखता है? नीचे रखता है। उसके बाद में अगला प्रश्न है, महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था? इस्लाम का प्रचार, गजनवी का गजनी साम्राज्य का विस्तार, या मूर्तियों को तोड़ने एवं मंदिरों को लूटना, या मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। तो इसका मेन रीजन था मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना और धन की प्राप्ति करना। तो option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महमूद गजनवी के भारत आक्रमण के समय आए विद्वान अलबरूनी ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की? तो आप जानते हैं अलबरूनी ने किताबुल हिंद की रचना की। किसकी की? किताबुल हिंद की रचना की थी। ठीक है, इब्न बतूता की जो पुस्तक है वो रेहला है। कौन सी? रेहला है। अगला जो प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? तो दिल्ली सल्तनत की जो दरबारी भाषा थी वो फारसी थी। क्या थी? फारसी थी। Option number B right answer हो जाएगा। आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो आगरा नगर की जो स्थापना है आप जानते हैं सिकंदर लोदी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? सिकंदर लोदी के द्वारा आगरा नगर की स्थापना की गई थी। ठीक है, किसके द्वारा? सिकंदर लोदी के द्वारा आगरा नगर की स्थापना की गई थी। तो option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह दिल्ली का कौन सा सुल्तान था जिसकी मृत्यु चौगान या पोलो खेलते समय हुई? वो हुई थी कुतुबुद्दीन ऐबक की। 1206 से 1206 से 1200 कब तक? 1206 से 1210 तक। ठीक है, 1206 से 1210 तक।
कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आप जानते कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का जो निर्माण है वो किसके द्वारा किया गया था? वो किया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अढ़ाई दिन का झोपड़ा भी बनवाया था। किसको? अढ़ाई दिन का झोपड़ा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने चार मीनार जो थी, कौन सी? चार मीनार का जो निर्माण है ए, ठीक है, कौन सी मीनार का? कुतुब मीनार का निर्माण, सॉरी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनाया, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया और दिल्ली में एक मदरसा भी स्थापित करवाया था। और उसने कुतुब मीनार की भी स्थित, कुतुब मीनार की जो को भी इसने स्थापित करवाया। ठीक है, ठीक है। तो कुतुब मीनार की स्थापित निर्माण करवाया, लेकिन इसको कंप्लीट जो करवाया था कुतुब मीनार को वो इल्तुतमिश ने। किसने? इल्तुतमिश ने इसको कंप्लीट करवाया था। तो option number A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे में निम्नलिखित में से किनके बीच हुई? तो आप जानते हैं पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में पहली लड़ाई होती है। पहली लड़ाई होती है। इस लड़ाई में पृथ्वीराज चौहान विजयी होते हैं, मोहम्मद गौरी हारते हैं। जबकि दूसरी तराइन की लड़ाई होती ग्यारह सौ बानवे में, जिसमें पृथ्वीराज हारते हैं और मोहम्मद गौरी जीतते हैं। कौन जीतते हैं? मोहम्मद गौरी जीतते हैं। तो option number B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस खलजी शासक ने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या की थी? तो उसका नाम था अलाउद्दीन खिलजी। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था, जिसने अपने ससुर की हत्या की थी। किसकी? ससुर की हत्या की थी। ससुर इसका कौन था? जलालुद्दीन, जलालुद्दीन खिलजी था, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी था, उसकी हत्या की थी। ठीक है, और ये बैठता है, कब से बैठता है बताइए? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी दिल्ली की गद्दी पर, अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। कहाँ बैठता है? दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। अलाउद्दीन खिलजी होता है बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक। कब से लेकर के? बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक बैठता है, तेरह सौ सोलह तक बैठता है। जबकि जलालुद्दीन खिलजी की बात करोगे, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी बारह सौ नब्बे से छियानवे तक, बारह सौ नब्बे से छियानवे तक। कुतुबुद्दीन ऐबक बारह सौ छः से बारह सौ दस तक बैठता है दिल्ली की गद्दी पर। ठीक है, गयासुद्दीन बलबन की बात करोगे तो जिसने लौह और रक्त रक्त और लौह और रक्त की नीति अपनाई। किसकी? लौह और रक्त की नीति अपनाई गयासुद्दीन बलबन ने। इसने नौरोज प्रथा को भी प्रारंभ किया। ये छाछठ वर्ष की अवस्था में दिल्ली की गद्दी पर बैठता है बल, गयासुद्दीन बलबन, और बारह सौ पैंसठ से सत्तासी तक ये दिल्ली की गद्दी पर शासन करता है। ठीक है, शासन करता है।
उसके बाद में अगला प्रश्न देखते हैं, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो रजिया सुल्तान जो थी इल्तुतमिश की बेटी थी। किसकी थी? इल्तुतमिश की बेटी थी। ठीक है, इल्तुतमिश जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम भी था, इसीलिए गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है इल्तुतमिश को। और उसके बाद में प्रसन्न होकर के इल्तुतमिश को दास्ता से मुक्त कर देता मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी होता वो मुक्त कर देता। और इन सभी का गुलाम ही एक बलबन था। कौन था? बलबन था। उसका जो कुतुबुद्दीन ऐबक का जो दामाद भी था वो भी इल्तुतमिश ही था। कौन था? इल्तुतमिश था। तो option number A right answer हो जाएगा। रजिया सुल्तान जो है दिल्ली की गद्दी पर कब से लेकर कब तक बैठती हैं? तो बताइए, रजिया सुल्तान जो होती है दिल्ली की गद्दी पर कब से लेकर कब तक बैठती हैं? तो रजिया सुल्तान जो होती है 1236 से 1240 तक, 1236 से 40 तक रजिया सुल्तान दिल्ली की गद्दी पर बैठती हैं। ठीक है, जबकि कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करेंगे तो अभी हम डिटेल में इसके बारे में बात कर लेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है, मोहम्मद गौरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए इनमें से किस विश्वसनीय जनरल को छोड़ा गया था? तो आप जानते किसको छोड़ा गया था विजित प्रदेशों को देखने के लिए मोहम्मद गौरी द्वारा? उसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था ये भारत के क्षेत्रों को देखता था। किसको? भारत के क्षेत्रों को देखता था। किसको देखता था? भारत के क्षेत्रों को देखता था। जबकि आप देखते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक इनको देखता था। ठीक है, किसको देखता था? इनको देखता था, भारतीय विजित प्रदेशों को देखता था। जबकि आपका गजनी का शासक जो है वो किसको बनाया जाता है? वो आपका ताजुद्दीन यल्दोज और कुबाचा, नासिरुद्दीन कुबाचा और ताजुद्दीन यल्दोज को। ताजुद्दीन यल्दोज को दिया जाता है गजनी का साम्राज्य दिया जाता है, गौरवंश गौरी, हाँ ठीक है, वो गौरी वंश उसका दिया जाता है। उसके बाद में कंधार ये सब होता है ताजुद्दीन यल्दोज को दिया जाता है। ठीक है, तीन ही उसके सबसे वफादार थे। कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से 1210 तक दिल्ली की गद्दी पर बैठा। 1206 से 1210 तक इसने मलिक और सिपा सालार की उपाधि धारण की थी। किसकी? मलिक और सिपा सालार, कई बार पूछा गया है। इसने अपने आप को सुल्तान नहीं घोषित किया, सुल्तान नहीं घोषित किया और इसने अपनी राजधानी लाहौर ही राखी। क्या राखी? लाहौर राखी। दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक जो या माना जाता है वो कुतुबुद्दीन ऐबक को, जबकि वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को माना जाता है। किसे माना जाता? इल्तुतमिश को। इसे लाख बख्श की उपाधि दी गई थी। लाख बख्श का मतलब होता है लाखों का दान करने वाला। क्या होता है? लाखों का दान करने वाला। ठीक है, और इसके समय पे ठीक है, और 1210 में ये चौगान खेलते हुए इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद में इसका पुत्र आराम शाह बैठता गद्दी पर। कौन बैठता? आराम शाह। आराम शाह क्या होता है, वो एक क्या होता है, अब बहुत ही अनुभवहीन व्यक्ति, अयोग्य पुत्र होता है, जिसके कारण इल्तुतमिश फायदा उठाता। इल्तुतमिश उसे सत्ता से हटा करके अपना क्या होता है, दिल्ली की गद्दी पर बैठता और ये इलबारी वंश की स्थापना करता। किसके? और उस समय जब इसकी मृत्यु होती तो इल्तुतमिश बदायूं का सूबेदार था। कहाँ का? बदायूं का सूबेदार था। ठीक है, दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को ही माना जाता है। ये 1236 से लेकर के 1240 तक दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। बारह सौ दस से, सॉरी, 1210 से 1236 तक। ठीक है, और इसने इल्तुतमिश ने चालीसा का गठन किया, जिसे चहल ए गानी के नाम से जाना जाता, तुर्कान ए चहल गानी या चालीसा का गठन। ठीक है, इसमें 40 अमीरों का एक सरदार गुट होता था। इक्ता प्रणाली की शुरुआत भी है इल्तुतमिश ने की। किसने की? इल्तुतमिश ने की। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए थे? तो सबसे अधिक मंगोल आक्रमण जो हुए थे वो किसके शासनकाल में हुए थे? किसके शासनकाल में हुए थे? तो अलाउद्दीन खिलजी के समय पे। किसके? अलाउद्दीन खिलजी के समय पे हुए थे। Option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, अगला जो प्रश्न पूछा गया, तराइन के द्वितीय युद्ध में किसको किसने पराजित किया? तो महमूद गजनवी ने पृथ्वीराज को, सॉरी मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सन तेरह सौ उनतीस और 1330 के बीच में किसने सांकेतिक मुद्रा या टोकन करेंसी प्रचलित की थी? तो सांकेतिक मुद्रा को चलाने का जो श्रेय दिया जाता मोहम्मद बिन तुगलक को। किसको? मोहम्मद बिन तुगलक को सांकेतिक मुद्रा की स्थापना की थी। जबकि फिरोज तुगलक ने फिरोजा फिरोज फिरोजाबाद की स्थापना की थी। किसकी? फिरोजाबाद की। अगला जो प्रश्न है, दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विद्रोह विरोधों का मिश्रण बताया है? तो विरोधों का जो मिश्रण बताया है वो मोहम्मद बिन तुगलक को बताया। किसको बताया? मोहम्मद बिन तुगलक को। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न जो पूछा गया है, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोधी वंश का जो अंतिम शासक था वो इब्राहिम लोधी था। कौन था? इब्राहिम लोधी, जो प्रथम पानीपत के युद्ध में 1526 में हुआ था, जिसमें बाबर द्वारा इब्राहिम लोधी की वीरगति होती। तो दिल्ली सल्तनत का एकमात्र शासक जो युद्ध रण क्षेत्र में वीरगति को प्राप्त हुआ था उसका नाम था इब्राहिम लोधी। इब्राहिम लोधी नाम था। क्या था? इब्राहिम लोधी।
अगला है, इनाम भूमि किसे दिया जाता था? विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को, मनसबदार को, पैतृक राजस्व संग्राहक को, कुलीन को। तो आप जानते हैं, आप जानते हैं इनाम भूमि जो है विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को देते थे, तो option number A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका या दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान थी। कौन थी? रजिया सुल्तान थी। अंतिम और प्रथम महिला शासिका भी कह सकते हैं दिल्ली सल्तनत की। रजिया सुल्तान थी 1210 से 1236 से 40 तक। अगला प्रश्न है, दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिन्होंने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया था? तो दक्षिण भारत को जो पराजित करने का प्रयास किया था वो अलाउद्दीन खिलजी था। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी जो हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण भारत की पहली जो विजय की थी वो कहाँ पर की थी? अब बताओ। रक्त और तलवार की जो नीति है वो किसने अपनाई थी? ये भी प्रश्न पूछा गया। रक्त और तलवार की, रक्त और तलवार की नीति जो है वो किसने अपनाई थी? उसने अलाउद्दीन खिलजी ने अपनाई थी। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने अपनाई थी। मलिक काफूर को भेजा था कहाँ? तेलंगाना पर आक्रमण करने के लिए। इसने मल तेलंगाना पर आक्रमण करने के लिए इसने किसको भेजा था? मलिक काफूर को भेजा था। ठीक है। और दक्षिण पर सबसे पहले विंध्याचल पर्वत को पार करके वो दक्षिणी प्रायद्वीप को जीतने का भी प्रयास किसने किया था? मलिक अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। ठीक है। उसके बाद में अगला प्रश्न है, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? मोरक्को से आया था। इब्न बतूता की पुस्तक का नाम क्या? रेहला। क्या है नाम? रेहला है। इसे चीन का राजदूत बनाकर भेजा गया था और इसे दिल्ली का काजी भी बनाया गया था। क्या बनाया गया था? दिल्ली के काजी के पद पर इसे नियुक्त किया गया था। ठीक है, दिल्ली के काजी के पद पर नियुक्त किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमण करने वाले कौन थे? तो भारत पर पहली बार तुर्क आक्रमण करने वाले कौन थे? तो आपका जानते हो महमूद गजनवी था। कौन था? महमूद गजनवी। 1001 ईस्वी से लेकर के 1026 ईस्वी तक। ठीक है, इसका अंतिम अभियान जो होता है खोखरों के विरुद्ध होता है, जबकि 1025 या 26 का युद्ध जो सोमनाथ पर होता वो सबसे महत्वपूर्ण होता। पहला 1001 ईस्वी में मुल्तान पर आक्रमण होता, वहां का शासक जो होता राज जयपाल होता। कौन होता? जयपाल होता। ठीक है, कौन होता? जयपाल होता है।
उसके बाद में अगला प्रश्न पूछा गया है, तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर लग्न का आक्रमण होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अपने आप को बुत सिकन या मूर्ति भंजक कहता था? तो मूर्ति भंजक जो कहता था वो कौन था? तो मूर्ति भंजक जिसे कहते थे वो महमूद गजनवी। किसको कहते थे? Mahmud Ghaznavi. Option number A right answer. Mahmud Ghaznavi ने कौन से उपाधि धारण किए थे? यमून दौला, ठीक है, जानते हो, और यमीन उल मिल्लत दोनों। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, option number C right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण किस राज्य के विरुद्ध किया था? प्रथम आक्रमण तो हमने कहा पहला हिंदू शाही राज्य के विरुद्ध किया था, हिंदू शाही राज्य के विरुद्ध किया था, तो option number A right answer हो जाएगा। ठीक है, option number A right answer हो जाएगा। और यहीं पे आज की क्लास समाप्त होती, मिलता हूं आपको नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।